दोस्तों, हमारी एप्लीकेशन Vishnu ECONOMICS SCHOOL में आपको 250 से भी अधिक कोर्स मिलेंगे, जो कि UGC NET, PGT economics, assistant professor, इसके अलावा UPSC economics optional, MA economics and UG economics के हैं। इसके अलावा इस पूरे के पूरे एप्लीकेशन में आपको वीडियो कोर्स के अलावा टेस्ट सीरीज और नोट्स भी मिलेंगे। इसके अलावा फ्री नोट्स अगर आप डाउनलोड करना चाहें तो आप हमारी एप्लीकेशन के जो 3 डॉट है उसमें आपको स्टडी मटेरियल का ऑप्शन मिलेगा, यहां से आप फ्री नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस वीडियो के साथ हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करा रहे हैं आप बच्चों के लिए, उसे बोलते हैं economic growth and economic development. तो ये जो चैप्टर है ये UGC NET में भी आता है, pgt economics में भी आता है, यूपीएससी में भी आता है, एमए ECONOMICS में भी आता है। तो जिस जिस जगह इसकी रिक्वायरमेंट होगी वहां वहां चैप्टर हम ये बच्चों आपके लिए बना देंगे। तो मैं आपको एक बार UGC NET का सिलेबस दिखा देता हूं। तो इसमें अंदर आपको economic growth and economic development आपको सबसे पहले दिया हुआ है। तो सबसे तो हम ये UGC NET का कोर्स है उसके अंदर यही टॉपिक हम जो आप बच्चों को कवर कराने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन ये उठता है कि economic growth and economic development क्या होता है। बहुत सिंपल तरीके से समझ लीजिएगा। सबसे पहले हम बात करते हैं economic growth की। देखिए, ग्रोथ का मतलब होता है बढ़ना, विस्तार का मतलब होता है फैलना। ग्रोथ का मतलब होता है, ग्रोथ जो होता है वो सिंगल डायमेंशन होता है, जबकि जो डेवलपमेंट है वो मल्टी डायमेंशन होता है। जैसे हम बात करते हैं मानसिक विकास की, या आप कह सकते हो मेंटल डेवलपमेंट की, तो मेंटल डेवलपमेंट का मतलब केवल शिक्षा से नहीं है, बल्कि और भी कई सारे इसके अंदर पार्ट इसके अंदर आ जाएंगे। जैसे हमारी एज डेवलप हो, हम लोगों की सोचने की शक्ति बढ़े। इसी तरीके से economic growth सिंगल डायमेंशन है, इसके अंदर केवल एक ही बात पर जोर दिया जाता है, एक ही बात पर एम्फेसाइज किया जाता है, वो है long term increase in real national income और रियल नेशनल आउटपुट। यानी कि अगर किसी देश में रियल नेशनल इनकम बढ़ रही है, अब किस चीज से बढ़ रही है ये इंपॉर्टेंट नहीं है। हो सकता है कोई देश दारू बना के जीडीपी बढ़ा रहा हो, हो सकता है किसी देश में स्मगलिंग हो रही हो, हो सकता है किसी देश में केवल कुछ लोगों की इनकम बढ़ रही हो। इन सब बातों का कोई मैटर नहीं करता Economic Development growth में। Economic growth केवल एक ही चीज पे बल देता है, वो है long term increase in real national income. यानी कि अगर किसी देश की रियल नेशनल इनकम बढ़ रही है, रियल आउटपुट बढ़ रहा है, तो कहा जाएगा कि उस देश में Economic Growth हो रही है। बच्चों, मैं आपको यह बता देता हूं कि रियल ग्रोथ या रियल आउटपुट क्या होता है। तो बच्चों, इसके लिए जरूरी है कि आप ये समझो कि किसी भी देश की जो जीडीपी है वो दो वजह से बढ़ सकती है। पहला, जब प्राइस बढ़ जाए, दूसरा, जब आउटपुट बढ़ जाए। मैं आपको एक सिंपल पेज से आपको समझा देता हूं ताकि आपको कंसेप्ट समझ में आ जाए। मान लीजिए 2023 की बात कर रहे हैं, तो 2023 में हम केवल सिंगल गुड्स मान लेते हैं। हम मान लेते हैं कि केवल सिंगल गुड्स इकोनॉमी में प्रोड्यूस हो रही है और उसकी जो क्वांटिटी प्रोड्यूस हो रही है वो 100 क्वांटिटी प्रोड्यूस हो रही है, जबकि उसका जो प्राइस है वो मान लीजिए 100 है। तो इसका मतलब चलिए इसको 2020 मान लेते हैं और हम ये थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि हमारा बेस ईयर है। तो इस केस में 2020 की बात कर रहे हैं, 2020 में हमारी जो जीडीपी थी वो बढ़ हो जाती है 1000, 2 और 2 4, 10,000 हो जाती है। ठीक है जी, 10,000 हमारी जीडीपी हो जाती है। अब मान लीजिए 2023 में क्वांटिटी उतनी ही प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन प्राइस जो बढ़कर हो गया 150। इसका मतलब जो जीडीपी है वो अब कितनी हो गई, 15,000 हो गई। तो इसको ग्रोथ नहीं कहेंगे, इसे ग्रोथ नहीं कहेंगे, इसे ग्रोथ नहीं कहेंगे, नहीं, क्योंकि जीडीपी में ये जो वृद्धि हुई है ये केवल प्राइस बढ़ने से हुआ है। जीडीपी, रियल जीडीपी बढ़नी चाहिए। रियल जीडीपी का मतलब है कि ग्रोथ केवल तभी कहलाएगा जब हमारा आउटपुट इंक्रीज हो। यानी कि इसके लिए हम क्या करते हैं, क्वांटिटी तो लेते हैं बेस ईयर की, सॉरी क्वांटिटी लेते हैं करंट ईयर की और प्राइस लेते हैं बेस ईयर का, जो हमारा बेस ईयर है। तो इसको बोलते हैं बच्चों रियल जीडीपी। यानी कि रियल जीडीपी निकालने का क्या तरीका है कि क्वांटिटी लेंगे हम किसकी, करंट ईयर की, और प्राइस लेंगे बेस ईयर का, उससे जो जीडीपी निकलेगी उसको बोलते हैं रियल जीडीपी। यानी कि Economic Growth के लिए जरूरी है कि किसी भी देश की रियल जीडीपी इंक्रीज हो। रियल जीडीपी का क्या मतलब हुआ? रियल जीडीपी का मतलब हुआ कि उस देश के अंदर ग्रोथ कहलाएगी जब रियल आउटपुट बढ़े, यानी कि किसी भी देश की जो इनकम बढ़ रही है वो इसलिए बढ़ रही है क्योंकि उस देश में आउटपुट बढ़ रहा है। लेकिन बच्चों एक भी एक बात और याद रहनी चाहिए कि अगर मान लीजिए किसी देश में आउटपुट बढ़ रहा है लेकिन उस देश की पॉपुलेशन उससे भी ज्यादा बढ़ रही है तो उसे ग्रोथ नहीं कहेंगे। यानी कि मान लीजिए जीडीपी बढ़ रही है 4% से, पॉपुलेशन बढ़ रही है 6% से, सो एक्चुअल में आप देखोगे तो आपकी जो ग्रोथ है वो माइनस टू परसेंट हो गई। इसीलिए रियल पर कैपिटा इनकम को Economic Growth का ज्यादा अच्छा इंडिकेटर माना जाता है। यानी कि यहां पे हम कह सकते हैं कि जो Economic Growth का जो सही इंडिकेटर माना जाता है वो माना जाता है रियल पर कैपिटा इनकम। अगर किसी देश में रियल पर कैपिटा इनकम बढ़ रही है तो ये बता रहा है कि उस देश में ग्रोथ की रेट पॉपुलेशन की ग्रोथ रेट से ज्यादा है। तो बच्चों सिंपल शब्दों में कहा जाए तो Economic Growth के लिए जरूरी है कि देश में रियल आउटपुट बढ़े और रियल आउटपुट बढ़े उससे भी ज्यादा बढ़े जिस रेट से पॉपुलेशन बढ़ रही है। यानी कि रियल पर कैपिटा इनकम किसी देश की इंक्रीज होनी चाहिए, तभी उस देश को हम कहा जाएगा Economic Growth. अब Economic Growth कैसे मेजर करते हैं, उसको निकालने का फार्मूला है GDP T minus GDP T minus one upon GDP T minus one. बहुत सिंपल तरीके से आप समझ लीजिए, मैं आपको यहीं पे समझा देता हूं। देखिए एक और, मैं इसको एक और पेज ले लेते हैं। चलिए देखिए बहुत सिंपल तरीके से समझिएगा। मान लीजिए किसी देश की जीडीपी, रियल जीडीपी की बात कर रहे हैं, 2020 में 10,000 है और जीडीपी, रियल जीडीपी जो है वो 2023 में <coughs> बढ़कर हो गई है 12,000। ठीक है जी। तो हम रियल जीडीपी की बात कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे, जिस साल की निकालनी है जीडीपी उसमें से माइनस कर देंगे जो बेस ईयर आपका है, और अपॉन बाय डिवाइड कर देंगे आपका जो बेस ईयर है। अब पिछले साल का हो सकता है, पिछले साल का निकालना हो 2021 का, तो इसका मतलब है जो ग्रोथ रेट है, जो ग्रोथ रेट है जीडीपी का पिछले साल के मुकाबले वो कितना रहा, 2020% आ जाएगा। जैसे कि यहां पे एग्जांपल भी दिया हुआ है बच्चों आपको, यहां पे देखिए यही एग्जांपल दिया हुआ है कि 2018-19 में जो जीडीपी थी वो 200 करोड़ थी और 2019-20 में बढ़कर हो गई, 19-20 में हो गई, 18-19 में थी 200 करोड़, 19-20 में हो गई 240 करोड़। तो जो रियल जीडीपी कैसे निकालेंगे, 240 में से पहले 200 को माइनस करेंगे, उसको डिवाइड बेस से करेंगे और इंटू कर देंगे 100 से, तो जो निकलेगा उसको कहा जाएगा रियल ग्रोथ। भी दो तरीके की होती है, एक तो होती है एक्चुअल ग्रोथ, दूसरी है पोटेंशियल ग्रोथ। ग्रोथ एक्चुअल ग्रोथ का मतलब है जिसे इकोनॉमी अचीव कर रही है, और पोटेंशियल ग्रोथ का मतलब है जिसे इकोनॉमी अचीव कर सकती है अगर उसको सही से रिसोर्सेज को यूटिलाइज किया जाए। यानी कि पोटेंशियल ग्रोथ किसी भी देश के उस ग्रोथ लेवल को दिखाती है जो एक देश अपने रिसोर्सेज को फुल्ली इंप्लॉयड करके अचीव कर सकता है। और जो हमारी एक्चुअल ग्रोथ है, एक्चुअल ग्रोथ जो है वो करंट ग्रोथ रेट को दिखाती है कि आपकी एक्चुअल में कितनी ग्रोथ रेट हो रही है। तो बच्चों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको Economic Growth का कंसेप्ट अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। अब हम आगे बात करते हैं Economic Development की। देखिए Economic Growth के मुकाबले Economic Development एक ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है। मैं आपको बता देता हूं कि Economic Growth और Economic Development इस तरीके से है। यह है Economic Growth और यह है डेवलपमेंट। इसका मतलब यह हुआ कि बिना ग्रोथ के Economic Development पॉसिबल ही नहीं है। अगर किसी देश में रियल जीडीपी नहीं बढ़ती, अगर किसी देश में पर कैपिटा इनकम बढ़ नहीं बढ़ती, तो वो ग्रोथ कभी डेवलप कर ही नहीं सकता। लेकिन केवल जीडीपी बढ़ने का, केवल पर कैपिटा इनकम बढ़ने का मतलब ये नहीं है कि उस देश में डेवलपमेंट भी हो रहा हो। डेवलपमेंट जो है वो एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट है। ब्रॉड कॉन्सेप्ट का क्या मतलब हुआ कि इसके अंदर केवल और केवल ग्रोथ नहीं आएगा, केवल और केवल इनकम नहीं आएगी, बल्कि इसके अंदर और भी बहुत सारी चीजें आएंगी। कौन-कौन सी चीजें इसके अंदर आएंगी एक बार वो भी हम समझेंगे। तो Economic Growth का मतलब है हमें यहां पे क्वांटिटेटिव चेंज को इंक्लूड करना है। इसको इंक्लूड करना है क्वांटिटेटिव चेंज को, साथ ही साथ इंक्लूड करना है क्वालिटेटिव चेंज को। देखिए दो बातें यहां पे समझ लीजिए। ग्रोथ के अंदर केवल और केवल एक चीज आती है, वो है क्वांटिटेटिव, जबकि डेवलपमेंट के अंदर पहली और दूसरी दो चीजें आ जाती है, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। क्वांटिटेटिव का मतलब है increase in national income, increase in per capita income, ये सब बढ़नी चाहिए। क्वांटिटेटिव का मतलब है कि जो हमारा हेल्थ है, हेल्थ केयर, वो फैसिलिटीज बढ़े, जो हमारा लिटरेसी रेट है वो बढ़े, हमारे यहाँ पे जो सोशल राइट है वो मिले, ह्यूमन राइट्स है वो मिले, यानी कि फ्रीडम ऑफ स्पीच हो। Economic Development जो है वो किसी भी देश की क्वालिटी ऑफ लाइफ को रिप्रेजेंट करता है। यानी कि अगर किसी देश में क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ रही है, किसी देश में लोगों के पास फ्रीडम ऑफ स्पीच है, अगर किसी देश में पॉलिटिकल फ्रीडम है, अगर किसी देश में जेंडर इनइक्वलिटी कम है तो ये इंडिकेट करता है कि उस देश में Economic Development हो रहा है। यानी कि Economic Development में केवल और केवल क्वांटिटेटिव नेचर को शामिल नहीं करते बल्कि क्वालिटेटिव नेचर को भी शामिल कर देते हैं। यानी कि economic development implies improvement of welfare. Welfare के अंदर बच्चों सभी बातें आ जाएंगी, वेलफेयर होना चाहिए, ठीक है, वेलफेयर होनी चाहिए, पॉवर्टी घटनी चाहिए, अनएम्प्लॉयमेंट घटनी चाहिए, लोगों के पास में खाने के लिए भोजन हो, उसके अलावा पानी हो, साफ वाटर हो, ये सभी चीजें जाके Economic Development का पार्ट बन जाती हैं। Economic development include both economic as well as social welfare. तो बच्चों ये है पूरा का पूरा कंसेप्ट। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी। Economic growth का मतलब केवल और केवल और केवल जीडीपी बढ़ने से है, और Economic Development का मतलब जीडीपी तो बढ़नी ही चाहिए, साथ ही साथ बढ़ना चाहिए वेलफेयर लोगों का। तो यहां पे बच्चों कुछ हम एलिमेंट्स की बात कर रहे हैं जो कि जरूरी है Economic Development के लिए, यानी कि इनमें से किसी एक के अभाव में Economic Development पॉसिबल नहीं है। जिसमें सबसे पहला है increase in real national income. बच्चों हम बार बार समझ चुके हैं, increase in real national income का मतलब है कि जो रियल आउटपुट है, रियल आउटपुट वो बढ़ना चाहिए। रियल आउटपुट बढ़ने का मतलब ये हुआ कि देश में प्रोडक्शन का लेवल बढ़ना चाहिए। अगर प्रोडक्शन का लेवल नहीं बढ़ता, अगर प्रोडक्शन का लेवल नहीं बढ़ता, केवल प्राइसेस बढ़ रहे हैं, तो ऐसा देश कभी भी डेवलप्ड नहीं कहलाएगा। Economic Development के लिए जरूरी है कि उस देश में प्रोडक्शन का लेवल बढ़े, उस देश में जो रियल जीडीपी है उसका लेवल बढ़ना चाहिए। साथ ही साथ हमारी जो जीडीपी बढ़ने की जो स्पीड है वो पॉपुलेशन की बढ़ने की स्पीड से ज्यादा होनी चाहिए, ज्यादा होनी चाहिए। यानी कि हमारा रियल पर कैपिटा इनकम भी बढ़ना चाहिए। अगर किसी देश में रियल जीडीपी बढ़ रही है लेकिन पॉपुलेशन की जो ग्रोथ है वो और ज्यादा बढ़ रही है, तो ऐसे देश को हम कभी भी नहीं कह सकते कि वो इकोनॉमिक डेवलप कर रहा है। इसके अलावा इंक्रीज इन इकोनॉमिक वेलफेयर, यहां पे वेलफेयर लिखना भूल गया है, वेलफेयर, लोगों के कल्याण में वृद्धि होनी चाहिए, लोगों के पास सोशल राइट मिलने चाहिए, लोगों के पास फूड होना चाहिए, लोगों के पास एक तरीके से एजुकेशन होनी चाहिए, हेल्थ होनी चाहिए, इसके अलावा अनएम्प्लॉयमेंट कम से कम होनी चाहिए। यानी कि जो इकोनॉमिक वेलफेयर के लिए जरूरी है, रोटी कपड़ा मकान तो आप सब जानते ही हो, इसका मतलब फूड होना चाहिए, इसका मतलब उसके पास हाउसिंग होनी चाहिए, इसके पास उसके पास स्वच्छ पानी होना चाहिए, ये सारी चीजें इकोनॉमिक वेलफेयर के अंदर आ जाती है। इसके अलावा बच्चों किसी भी देश को डेवलप तब कहा जाएगा जब उसमें स्ट्रक्चरल चेंज हो, इंस्टीट्यूशनल चेंज हो और टेक्निकल चेंज हो। मैं आपको बता देता हूं कि इंस्टीट्यूशनल चेंज का मतलब है कि जो हमारे, सॉरी, स्ट्रक्चरल चेंज का मतलब है, पहले स्ट्रक्चरल चेंज बात कर लेते हैं। स्ट्रक्चरल चेंज का मतलब है कि डेवलपमेंट का प्रोसेस तभी कहलाएगा जब लोग प्राइमरी सेक्टर को छोड़कर सेकेंडरी और टर्शियरी सेक्टर में अपने आप को स्विच कर लें।
यानी कि जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि जो लोग प्राइमरी सेक्टर में किसी देश में ज्यादा लोग काम कर रहे हैं तो वो अंडर डेवलप की निशानी है। डेवलपमेंट के प्रोसेस में लोग एग्रीकल्चर सेक्टर को छोड़कर सर्विस सेक्टर में और इंडस्ट्रियल सेक्टर में ऑटोमेटिकली मूव कर जाते हैं। इंस्टीट्यूशनल चेंज का मतलब है कि जो इनइक्वलिटी है, जो लैंड का असली मालिक है उसको मालिकाना हक मिले। इस इंस्टीट्यूशनल चेंज का मतलब है कि राइट जो है वो मजदूरों को मिले, भूमिहीन को मिले, आपको मिले, मुझे मिले, मतलब ऐसा ना हो कि संपत्ति कुछ लोगों के हाथों में ही इकट्ठी होकर रह जाए। और टेक्निकल चेंज का मतलब है कि जो लेबर इंटेंसिव टेक्निक है उसकी जगह कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी का यूज हो। डेवलपमेंट के ये प्रोसेस में ये तीनों की तीनों बातें ऑटोमेटिकली होती हैं और नहीं होती तो बच्चों ये डेवलपमेंट नहीं कहलाएगा। इसके अलावा सस्टेनेबल प्रोसेस है, अगर एक साल डेवलप हो गया तो ऐसा नहीं है कि आप कहोगे कि Economic Development हो गया। Economic Development एक सस्टेनेबल प्रोसेस है। सस्टेनेबल प्रोसेस का मतलब लंबे समय तक चलने वाली प्रक्रिया, एक साल, दो साल, दस साल, बीस साल, ऐसा नहीं है, बल्कि लगातार Economic Development होते रहना चाहिए, उसी को Economic Development कहेंगे। इसके अलावा बच्चों और भी एलिमेंट्स हैं, जैसे एजुकेशन है, इसके अलावा है मेडिकल फैसिलिटीज है, इसके अलावा availability and quality of infrastructure है, रोड होनी चाहिए, रेलवेज होनी चाहिए, communication, power, water supply, sewerage. इसके अलावा ओवरऑल आप देखोगे तो इसके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर, इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ये सारे के सारे एलिमेंट मिलेंगे तभी भी तभी कहलाएगा Economic Development. यानी कि Economic Growth तो केवल सिंगल डायमेंशन है, लेकिन Economic Development मल्टी डायमेंशन है। इसीलिए जब आप बात करोगे तो Economic Development पूरी की पूरी सोसाइटी के इंप्रूवमेंट की बात करने की बात करता है। इसके अलावा बच्चों यहाँ पे हमने कुछ बेसिक डिफरेंस से कराए हुए हैं economic growth and economic development में, आप देख लीजिए। सबसे पहला मीनिंग है, ऑलरेडी हम आपको बता चुके हैं, economic growth refer to the rise in the value everything produce within the economy, तो हमने आपको ऑलरेडी बता दिया। लेकिन जो Economic Development होता है वो केवल रियल इनकम पे नहीं करता, बल्कि जो स्ट्रक्चरल चेंज है उस पर भी बात भी करेगा। इसके अलावा इकोनॉमिक वेलफेयर की बात भी करेगा। ये सारी बातें Economic Development में आती हैं। स्कोप की बात करें तो बच्चों जो Economic Growth है वो नैरो कंसेप्ट है, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, आपको ऑलरेडी मैंने बताया था कि Economic Growth जो है उसके मुकाबले, Economic Growth के मुकाबले जो डेवलपमेंट है वो बड़ा कंसेप्ट है और Economic Development एक ब्रॉडर कंसेप्ट है। इसके अलावा इंडिकेटर की बात करें तो Economic Growth का जो इंडिकेटर है वो केवल और केवल और केवल रियल जीडीपी और नेशनल इनकम है, रियल पर कैपिटा इनकम है। जबकि Economic Development के लिए ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स आया है, ह्यूमन पॉवर्टी इंडेक्स है, इसके अलावा पीक्यूएलआई है। तो ये सभी इंडेक्स के बारे में हम आगे फर्दर आपसे डिस्कस भी करेंगे बच्चों, ये क्योंकि सिलेबस का हिस्सा है तो जहां पे जहां पे ये सिलेबस आएगा वहां वहां हम इसका डिस्कशन करते रहेंगे। मेजरमेंट की बात करें तो Economic Growth को मेजरमेंट करने के लिए हम क्वालिटेटिव सॉरी क्वालिटेटिव जो होती है सॉरी क्वांटिटेटिव अप्रोच का यूज करते हैं, जिसमें पर कैपिटा इनकम जीडीपी निकालना होता है। जबकि जो क्वांटिटेटिव अप्रोच है जैसे पीक्यूएलआई, एचडीआई, एचपीआई, इन सब के द्वारा हम Economic Development को मेजर करते हैं।
नेचर की बात करें तो बच्चों economic growth जो है वो एक तरीके का, मान लीजिए कभी कभी होता है कभी नहीं होता तो भी उसके ग्रोथ कहा जाएगा, लेकिन Economic Development एक प्रोसेस है, लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। Economic growth का यूज आमतौर पर डेवलप्ड कंट्री के लिए किया जाता है, सॉरी डेवलपिंग कंट्री के लिए यूज किया जाता है लाइक इंडिया। और Economic Development जो है, the concept of economic development is generally use for developed country like UK, USA, इन सब के लिए यूज किया जाता है। रिफ्लेक्ट की बात करें तो Economic Growth क्वांटिटेटिव चेंज को रिफ्लेक्ट करता है, जबकि Economic Development क्वांटिटेटिव के साथ साथ क्वालिटेटिव जो चेंज है उनको भी रिफ्लेक्ट करता है। प्रोसेस की बात करें तो Economic Growth एक रैपिड प्रोसेस है, जबकि Economic Development एक बहुत ही स्लो प्रोसेस है। और इसके अलावा बच्चों Economic Growth Economic Development के बिना पॉसिबल है, लेकिन Economic Development Economic Growth के बिना पॉसिबल नहीं है। तो मैं ये उम्मीद करता हूं कि आपको Economic Growth और Economic Development अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा बच्चों। इसके अलावा हमने इस पूरे के पूरे टॉपिक के पीडीएफ नोट्स भी बनाए हुए हैं जो कि आपको हमारी एप्लीकेशन Vishnu ECONOMICS SCHOOL में मिल जाएंगे। इसके अलावा कुछ फ्री नोट्स भी हैं, उसको आप स्टडी मटेरियल के ऑप्शन में जाकर आप उनको देख सकते हो, उनको डाउनलोड कर सकते हो। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो खत्म करने से पहले मैं आपको ये भी बता देता हूं कि हमारी एप्लीकेशन Vishnu ECONOMICS SCHOOL पर आपको बहुत सारे कोर्सेज जो हैं वो आपको अवेलेबल हो जाएंगे। तो आप, ये तो Website है, आप एप्लीकेशन Vishnu ECONOMICS SCHOOL के माध्यम से भी इस सारे के सारे कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हो। यहाँ पर आपको सब कुछ सिस्टमेटिकल ऑर्डर में मिलेगा, नोट्स, टेस्ट सीरीज और पीडी और आपको वीडियोस मिलेंगे। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।